नमस्कार, RS Annapurna Kitchen में आपका स्वागत है। आज हम Anda Curry बनाना सीखेंगे। इसके लिए हमने यहाँ दो प्याज को एक चम्मच, छोटा चम्मच हमने तेल लिया था, उसमें दो प्याज को लंबा काट करके हल्का गुलाबी होने तक भून लिया है और एक चम्मच नारियल का बुरादा जिसे ड्राई रोस्ट किया है, अदरक लहसुन लेंगे, इसका हम एक फाइन पेस्ट बना लेंगे। और अंडे को हमने उबाल कर छील लिया है, इसे हम फोक से इस तरह छेद कर लेंगे ताकि सारे मसाले अंदर तक जा सके। फिर हम इसे राई तेल में हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा हम हल्दी पाउडर डालेंगे और इसे हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। अब हम इन अंडों को निकाल लेंगे। फिर उसी तेल में हमने एक चम्मच जीरा डाला है, एक तेज पत्ता, छः सात काली मिर्च, तीन लौंग और एक छोटा टुकड़ा दालचीनी का डालेंगे। आधा छोटा चम्मच हींग डालेंगे, दो लाल मिर्च को हम डालेंगे। इन सबको हल्का सा भून लेंगे। फिर हमने एक छोटा प्याज जिसे बारीक काट कर डाला है, उसे भी हम हल्का गुलाबी होने तक भूनेंगे। फिर हम टमाटर, हरी मिर्च, हमने दो टमाटर लिया है, दो हरी मिर्च और इनको हम पेस्ट बनाकर इसमें डालकर भून लेंगे। फिर हमने जो प्याज का पेस्ट बनाया था उसे भी डालकर हम भूनेंगे। देखिए मसाले अच्छी तरह भून गए हैं। अब हम इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक छोटा चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इन सबको हम भून लेंगे। हमने मसालों में ही स्वाद अनुसार नमक डाल लिया है। अब हम इन सबको अच्छी तरह मिक्स करके ढककर भून लेंगे और थोड़ा पानी डालेंगे ताकि मसाले नहीं जले। जब मसाले अच्छी तरह भुन जाए तब देखिए तेल ऊपर इस तरह आ जाएगा। अब हमारे मसाले भुन गए हैं। अब हम इसमें गर्म पानी डालेंगे। पानी आपको जितनी ग्रेवी रखनी है उसके हिसाब से डालें। फिर हम इसमें फ्राई किए हुए अंडे डालेंगे और इसे हल्के हाथों से मिक्स करते हुए ढककर 10 मिनट तक लो फ्लेम पर पका लेंगे।
देखिए, दस मिनट हो गए हैं, अब हमारी Anda Curry तैयार है। अब इसमें धनिया पत्ती डालेंगे और इसे सर्व करेंगे। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएँ ताकि नई वीडियो आप तक पहुँच सके। धन्यवाद।